नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला TELEGRAM जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला TELEGRAM ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
दोस्तों, आज का हमारा एसे का टॉपिक है role of agriculture in Indian economy, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान या कृषि का रोल। तो यह रोल कितना बड़ा है ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन यहाँ आपको लिखना है, एक्सप्लेन करना है उसे डिटेल मैनर में। 700 वर्ड्स की लिमिट होती है PCS mains में और उसी में आपको प्रयास करना है। बहुत ज़्यादा लिखने का फ़ायदा नहीं है, आपने पहले, पहले भी देखा है, मतलब कोई नोबेल प्राइज़ नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर जब कोई प्राइज़ नहीं मिलने वाला है तो हम समय अपना क्यों गंवाएं, जितना सीमित हो सके उतना सीमित लिखें, लेकिन उतने में कैसे अपनी पूरी जितनी भी बात आपको कहनी है वो आप रख सकते हैं, ये आप यहाँ से सीखेंगे। देखिए, किसी भी निबंध को अगर एक सीमित शब्द सीमा के अंदर लिखना है, वहाँ पे नॉन स्टॉप आपको राइटिंग ही नहीं करते जाना है, तो इसके लिए ड्राफ्ट बना लीजिए। मतलब इससे के बहुत सारे टॉपिक आपको पेपर में मिलेंगे, उसमें से आप अपने मन माफिक एक टॉपिक को चूज़ कर लीजिए, और एक नहीं बल्कि तीन आपको चुनने होते हैं, तो तीन आपने चुन लिए और उसके बाद तीनों की ड्राफ्टिंग कर डालिए, जैसे कि यहाँ की गई है। इतना लंबा अगर आप ड्राफ्ट ना भी बनाना चाहें तो कम से कम चार पाँच बिंदुओं में बना लीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। जब आप ये ड्राफ्ट तैयार कर लेंगे तो आपके पास एक खाका होगा, मतलब एक नक्शा होगा, और उसी के आधार पर आपको चलना होगा। बस इसमें आपको फ्रेम बना रहेगा, उसके अंदर चीज़ों को भरना होगा, यही चीज़ है। मतलब आपको इंट्रो यहाँ दिख रहा है तो आप पहले एक पैराग्राफ में इंट्रोडक्शन लिखेंगे, उसके बाद जो नेक्स्ट है उसमें कहा गया है कि इंपॉर्टेंस ऑफ Agriculture, तो पूरा जो एक पैराग्राफ है उसमें आप Agriculture की जो इंपॉर्टेंस है उसको लिखेंगे। इसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन इन इंडिया, तो भारत में जो हरित क्रांति हुई थी और कृषि के क्षेत्र में कितना प्रोडक्शन वगैरह बढ़ा था, उसके बारे में आप एक पैराग्राफ में उसको समेट देंगे। इसके क्रम में यहाँ पर वही मतलब एग्रीकल्चरल सेक्टर जो है वो इंपॉर्टेंट क्यों है ये कहा गया है, तो इसके बारे में हालाँकि ये रिपीट कर गया है, देखिए यहाँ दो बार दे दिया गया है, तो आप एक ही बार लिखिएगा, बातों को रिपीट करने का कोई फायदा नहीं। इसके बाद जो नेक्स्ट इसमें मुद्दा हो सकता है, मतलब ड्राफ्ट बनाने में आप बिंदु लिख रहे हैं, तो अगला बिंदु आपका हो सकता है इंडिया की जो गवर्नमेंट है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उसके जो इनिशिएटिव हैं, मतलब एग्रीकल्चरल सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए और फार्मर्स की जो सिचुएशन है उसको इम्प्रूव करने के लिए यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी प्रयास कर रही है, तो उसके प्रयासों को आप लिखेंगे। सरकारी योजनाओं के बारे में आप लिख सकते हैं, जितनी भी सरकारी योजनाएँ हैं, जो अभी फार्म बिल आया है 2020 वाला, तीन अलग अलग विधेयक हैं जिन पर कि बवाल खड़ा हुआ है, तो उसके भी जो अच्छे पॉइंट हैं उन्हें आप डाल सकते हैं। जहाँ पे क्रिटिस उसे क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, मतलब आलोचना उसकी हो रही है, तो वहाँ उन बिंदुओं को भी आप लिख सकते हैं, उस पर अपना तर्क दे सकते हैं, कोई बुराई नहीं है उसमें। बस ये है कि थोड़ा सा सकारात्मक सोच के साथ आपको लिखना होगा।
इसके बाद अचीवमेंट्स और फ्यूचर, मतलब आप कितने अचीव कर चुके हैं अभी तक, कितने लक्ष्यों को आपने प्राप्त किया है कृषि के क्षेत्र में, और कितना आपका फ्यूचर में अचीव करने का गोल है या कैसी सिचुएशन रहने वाली है उसके बारे में। और अंत में अपनी तरफ से कंक्लूजन देंगे, यानी अपनी ओर से एक समाधान देंगे, सजेशन देंगे कि अगर इस तरह के उपायों पर हम अमल करते हैं तो ये सेक्टर जो है ये और बेहतर हो सकता है, किसानों की स्थिति में और ज़्यादा सुधार आ सकता है। ये आपका ड्राफ्ट करने का तरीका है, ड्राफ्ट बनाने का तरीका है, और इसमें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और इतने थोड़े से समय को अगर आप खर्च करते हैं तो ये बेनिफिट देगा आपको, बेनिफिशियल रहेगा। देखिए इसमें शुरू कैसे किया गया है, पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया गया है, तो इंट्रोडक्शन में यहाँ हेडिंग डाल दी गई है। आप हेडिंग मत डालिएगा, इससे में हेडिंग डालना ये अच्छा नहीं होता। आप डायरेक्ट पैराग्राफ से लिखना शुरू करिए। तो यहाँ पर कहा गया कि India as a predominantly agricultural country attribute a serious share of its overall development to the agricultural sector. मतलब भारत जो है वो कैसा है, एग्रीकल्चरल कंट्री है, यानी एक कृषि प्रधान देश है, और इसकी अर्थव्यवस्था भी उसी प्रकार की है। और जितना भी डेवलपमेंट का हमारा ढांचा है वो एग्रीकल्चरल सेक्टर की डेवलपमेंट पे डिपेंड करता है, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से हो या परोक्ष रूप से हो, लेकिन आधारित उसी पर है। इसी क्रम में इंडियन एग्रीकल्चर में भी miscellaneous and extensive sector involving an outsized number of stock holders. मतलब यहाँ पर जो ये सेक्टर है इंडियन एग्रीकल्चर का, ये किस प्रकार का है, मिसलेनियस है, यानी विविधतापूर्ण है, इसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, और इस वजह से इसमें बहुत बड़ी मात्रा में स्टॉक होल्डर्स जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं, यानी काम करने वालों की इसमें बहुतायत है, संख्या ज़्यादा है, और वो प्रकट रूप से नहीं होते हैं लेकिन परोक्ष रूप से इसमें जुड़े रहते हैं। मतलब कुछ पेशा तो ऐसा होता है या कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि सीधे सीधे खेती से इन्वॉल्व रहते हैं, खेती करेंगे, बीज रोपेंगे, फसल की देखरेख करेंगे, लेकिन उसके बाद भी एक बड़ा तबका होता है जो कि इस अनाज को खरीदने, बेचने, मंडियों तक पहुंचाने, उसके बाद सरकारी गोदामों तक पहुंचाने, ये सब काम करता है। उसके अलावा उससे पीछे वाला अगर देखें, मतलब फसल के प्रोडक्शन से पहले वाला, पोस्ट हार्वेस्टिंग वाला, तो उसमें बीज का उत्पादन, बीज का शोधन, इसमें पूरा एक तंत्र लगा रहता है। और ये जो तंत्र है जब ये एक साथ मिलकर काम करता है तभी एग्रीकल्चर में कुछ बढ़िया हो पाता है। तो इसीलिए कहा गया है कि यहाँ डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है और इसके जो तथ्य हैं वो मिसलेनियस टाइप के हैं। इसके बाद ये भी आप लिख सकते हैं कि India has one among the most important and institutionally most complex agricultural research system. अब यहाँ का जो एग्रीकल्चरल रिसर्च सिस्टम है वो कैसा है, कॉम्प्लेक्स है। क्यों कॉम्प्लेक्स है, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? तो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ की जो भौगोलिक संरचना है, जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर है, या यहाँ के, यहाँ का जो क्लाइमेट है वो डाइवर्सिटी युक्त है। आप देखेंगे कि उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम दिशाएं अगर बदलती हैं तो यहाँ क्लाइमेट में चेंज आ जाते हैं। मतलब पूरा देश विविधताओं से भरा हुआ है। राजस्थान की ओर जाइए तो एकदम पानी का अभाव, शुष्कता। अगर पूर्वोत्तर में चले जाइए, नॉर्थ ईस्ट वाले हिस्से में, तो वहाँ बरसात की बहुतायत। बीच वाले हिस्से में मैदानी इलाकों में ठंडी गर्मी दोनों एकदम एक्सट्रीम लेवल की पड़ती हैं, यानी अच्छी मात्रा में। हिमालय की तरफ बर्फ जमी रहती है। दक्कन की तरफ आएंगे तो यहाँ एक समान मौसम रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा उसमें परिवर्तन नहीं आता है समुद्र की वजह से।
और उसके अलावा पठारी भूमि है तो उसमें किस प्रकार का आप प्रोडक्शन कर सकते हैं, ये सोचने वाली बात है। तो कुल मिलाकर पूरा रिसर्च जो है वो एकदम कॉम्प्लेक्स रहने वाला है। और हमारे जो पॉलिसी मेकर हैं वो यही नहीं कर पा रहे हैं। मतलब किसानों को वो लोग फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, गवर्नमेंट यही चाहती है कि किसान को फ़ायदा पहुँचे क्योंकि उसी से देश का फ़ायदा भी है। लेकिन किसानों की आय बढ़ती नहीं है, बल्कि उनकी कंडीशन और बुरी हो जाती है। इससे अन्नदाता भी असंतुष्ट रहता है और सरकार को भी पर्याप्त मात्रा में डेवलपमेंट नहीं मिलता है। तो इसके पीछे यह भी एक रीज़न है कि जो पॉलिसी मेकर हैं वो नकल करते हैं, विदेशी मॉडलों को कॉपी करते हैं कि स्पेन में ऐसा मॉडल है, इटली में ऐसा मॉडल है, अमेरिका में ऐसा मॉडल है या जर्मनी में ऐसा मॉडल है, और उसी को हम कॉपी करेंगे कि वहाँ बड़ा अच्छा प्रोडक्शन हो रहा है, किसान एकदम खुशहाल हैं, बिल्कुल अमीरों की तरह रह रहे हैं, तो यहाँ भी भारतीय किसान जो है वो खुशहाल हो जाएँगे। ऐसा नहीं हो सकता। वहाँ के जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर में, वहाँ के क्लाइमेट में और वहाँ के किसानों में और यहाँ की जो स्थितियाँ हैं उनमें परिवर्तन है, अंतर है बहुत बड़ा, और उसको ध्यान में रख के हमें काम करना होगा। ये ठीक है कि हम जो आधुनिक चीज़ें हैं, मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, उसमें मशीनें हैं या जो ऑनलाइन मतलब डिजिटल क्रांति कही जाती है, तो उससे किसानों को जोड़ लिया जाए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल किया जाए, तो इससे फ़ायदा होगा, वो सब ठीक है। लेकिन जो मेन ढांचा कृषि का है वो भारत के आधार पर ही बनाया जाए या उसी के आधार पर पॉलिसी डेवलप की जाए तो बेहतर रहेगा। ये चीज़ें हैं। और इसमें हम जो पीछे का ट्रेडिशन है, मतलब ट्रेडिशनल Agriculture है, उसको एकदम से नकार नहीं सकते, ये भी एक बात है। मतलब लोग कहते हैं कि जो ट्रेडिशनल Agriculture या कल्टीवेशन किसान करते हैं उससे प्रोडक्शन अच्छा नहीं होता है। ठीक है, आप मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके जो प्रोडक्शन है उसको अच्छा कर सकते हैं, लेकिन जो ट्रेडिशन में अच्छी चीज़ें हैं उनको भी हमें लेकर चलना चाहिए। इसके बाद आप इसमें और भी चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे कि कहा गया instead historically it involve a process that started in second half of the nineteen century. जो नाइनटीन सेंचुरी का सेकेंड हाफ था वहाँ से ये स्टार्ट होता है during the colonial period and evidently lead to the establishment of Imperial Council of Agriculture Research. Agricultural Research मतलब ये Imperial Council of Agricultural Research आज़ादी से पहले के रूप में जाना जाता था, आज़ादी के बाद इसका नाम हो गया इंडियन, तो Indian Council of Agricultural Research यानी आई सी ए आर के बारे में बात हो रही है। इसके बाद आप ये भी लिख सकते हैं कि in the present research system the role of I C A R at the national level is in aiding, promoting and coordinating research education activities across the country is of serious importance. मतलब आई सी ए आर का काम क्या है, ये कौन सा काम धंधा करता है, तो उसके बारे में बताया गया कि ये सिर्फ Agriculture के सेक्टर में जो प्रमोटिंग का काम है यानी प्रोत्साहन देने का काम है, सिर्फ उतना ही नहीं करता है, उसके अलावा एडिंग करता है, कोऑर्डिनेट करता है, रिसर्च में भाग लेता है, रिसर्च करना इसका मेन पर्पज़ है। इसके अलावा एजुकेशनल जो एक्टिविटीज़ हैं उनको बढ़ावा देता है। तो इस तरह की सीरियस इंपॉर्टेंस इसकी यहाँ पर मौजूद है। एग्रीकल्चरल सेक्टर में रिसर्च भी, ये भी कंपलसरी होता है। अगर ऐसा ना हो तो हम पुरानी टेक्नोलॉजी को ही लेकर जीते रहेंगे, वही पुराने ज़माने के बीज होंगे जिनसे कि सीमित मात्रा में उत्पादन होगा। तो उन्नत किस्म के बीज और उतने ही अच्छी मात्रा में बढ़िया वाले जो उर्वरक हैं, कीटनाशक हैं या अन्य जो चीज़ें हैं, मतलब यंत्र हो गए या कोई और मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, तो उसको इसके माध्यम से, रिसर्च के माध्यम से डेवलप किया जा सकता है। तो ये काम जो है आई सी ए आर का है, इसे हम लोग देख रहे थे। इसके बाद आप ये लिख सकते हैं कि in this article We trace the event of agricultural research system in India since the colonial era until today. मतलब यहाँ पर हम ये देखने वाले हैं, ये जो आर्टिकल है, आर्टिकल का मतलब ये पूरा एसे है, चाहे तो आप इस लाइन को लिखें या ना लिखें, लिख भी सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। तो आप ये लिखेंगे कि जो एग्रीकल्चरल रिसर्च सिस्टम है भारत में, इस पर जरा सा हमें छानबीन करने की आवश्यकता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ रोल कितना कृषि का है और अगर कम है तो क्यों है, तो उसका रीज़न हमें कहाँ से मिलेगा, उसका कारण अगर हम तलाशें तो जो हम प्रयास कर रहे हैं उसी में कहीं ना कहीं कमी है। तो इसके लिए आवश्यकता है कि पीछे से हम जो रिसर्च के डाटा है उनको खंगालें और अभी तक लौटते हुए आएँ, मतलब आज़ादी के बाद का जो भारत है वहाँ तक देखें। तो कॉलोनियल इरा से लेकर अभी तक का जो मॉडर्न इंडिया है वहाँ तक हम देखेंगे। इसके बाद various factors influencing the general development of agricultural research system within the country are discuss. मतलब यहाँ पे जो वेरियस फैक्टर्स हैं जो कि पूरी जनरल डेवलपमेंट एग्रीकल्चरल सेक्टर का है उसको प्रभावित करते हैं, गहराई से प्रभावित करते हैं, उनको हम देखेंगे। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि although agriculture has been playing the foremost vital role in the Indian economy during the course of, of the study, यहाँ नीचे आप जो नीचे की लाइनें हैं उन्हें देख रहे हैं, it has been observe that no much emphasis has given to the history of the evolution of agricultural research in India. ऐसा नहीं है कि कृषि में रिसर्च नहीं हुए, लेकिन बहुत लेट हुए। पहले ऐसा नहीं हुआ, पहले जो एक बाबा बाबा आदम के ज़माने की खेती होती थी वैसी ही खेती चलती रही। बाद में इसमें वैज्ञानिक विधियों का जब इस्तेमाल किया जाने लगा तो प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हुई। जैसे कि हरित क्रांति में आप देखेंगे तो ग्रीन रिवॉल्यूशन में क्या होता है, रिसर्च का ही नतीजा होता है कि इतना ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। तो वो सब बातें यहाँ पर हमें शामिल करनी है। इसके साथ साथ आप इसमें पैराग्राफ चेंज करके और भी चीज़ें डाल सकते हैं। तो देखिए अभी हमें जो रिसर्च है उसके डाटा को देखना था, तो इसीलिए ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में यहाँ कहा भी गया है। लेकिन उससे पहले एक पैराग्राफ है जिसमें कि कहा गया कि agriculture as the backbone of Indian economy plays the most crucial role in the socio economic sphere of the country. जो सोशियो इकोनॉमिक स्पेयर है यानी हमारा सामाजिक आर्थिक दायरा है पूरे देश का, उसमें ये एक मोस्ट क्रूशियल रोल को प्ले करता है। इसका महत्व बहुत ज़्यादा है, तो हमने पहले भी देखा है, और ये पूरे भारत की अर्थव्यवस्था की और पूरे भारतीय समाज की बैकबोन है। इसके साथ साथ आप ये लिख सकते हैं कि Indian agriculture is a diverse and extensive sector involving a large number of stakeholders. इसके अंदर डाइवर्सिटी है, और डाइवर्सिटी क्यों है इस पर हमने पीछे चर्चा की है कि मतलब भारत की भौगोलिक संरचना ही उसी प्रकार की है, क्लाइमेट वैसा है, लोग यहाँ के वैसे हैं, अलग-अलग भिन्न व्यवहार और भाषा के और तरीकों के, कि जिसकी वजह से कृषि के अंदर डाइवर्सिटी है और इसी वजह से रिसर्च करना कॉम्प्लेक्स हो जाता है। एक जैसी चीज़ रहेगी, एक समान कोई डाटा रहेगा या एक समान कोई व्यवस्था रहेगी तो उसमें रिसर्च करना आसान होगा। जब उसमें हर कदम कदम पर बदलाव हो रहा है तो ऐसे में रिसर्च भी उतनी ही डाइवर्स होगी और उसमें कॉम्प्लेक्सिटी आएगी। इसके बाद आप नीचे लिख सकते हैं कि it has been one of the remarkable success stories of the past.
इसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में कहा गया है, तो ग्रीन रिवॉल्यूशन के विषय में आप लिख सकते हैं। इसमें हेडिंग डालकर नहीं लिखिएगा, जहाँ पे इंपॉर्टेंट डाटा आता है, जैसे आपको कोई महत्वपूर्ण बात कहनी है तो उसके नीचे या तो ऐसे अंडरलाइन कर लीजिए और नहीं तो उसको आप अलग करके एक बुलेट पॉइंट बनाकर लिख लीजिए, पॉइंट्स में लिख लीजिए या फ्लो चार्ट बना सकते हैं, जैसी आवश्यकता हो, आवश्यकता अनुसार यहाँ काम करना है। कुछ लोग कहते हैं कि जो ऐसे होता है उसके अंदर फिगर ड्रॉ नहीं करना चाहिए या मैप नहीं बनाना चाहिए। बात तो ठीक है, ऐसे जो है वो एक प्रोज का फॉर्मेट होता है, उसमें आप पोएट्री बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा डाल देंगे तो भी गड़बड़ हो जाएगा, थोड़ी बहुत मात्रा में चलता है और अच्छा भी होता है। इसके अलावा कुछ कोटेशन आप डाल रहे हैं तो वो भी सीमित मात्रा में इस्तेमाल करना होता है। अगर सीमित मात्रा में करेंगे तो वो रसीला बन जाएगा, मतलब उसके अंदर रस आ जाएगा और, और ज़्यादा नंबर मिलने की संभावना होगी। और अति कर देंगे तो वहीं से सब नंबर खराब भी हो जाएंगे। तो ये सब चीज़ है, तो अति किसी भी चीज़ की बुरी होती है, इसीलिए यहाँ पर आप फिगर भी ड्रॉ कर सकते हैं, फ्लो चार्ट भी बना सकते हैं, मैपिंग भी कर सकते हैं। ये सब इस बात पर निर्भर करता है कि आपने टॉपिक कौन सा चूज़ किया है, किस सब्जेक्ट पर आप लिख रहे हैं। कोई भी शीर्षक जो है वो किसी खास क्षेत्र का होता है, जैसे ये एग्रीकल्चरल सेक्टर का है, ऐसे ही कोई ज्योग्राफिकल एसे हो सकता है या कोई पॉलिटिकल हो सकता है या सोशल हो सकता है या लिटरेचर वाला हो सकता है। तो अब लिटरेचर वाले ऐसे में अगर आप मैप बनाने लगे या फ्लो चार्ट बनाने लगे तो ये बकवास है फिर, मतलब इसका कोई औचित्य नहीं है, आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं, इसलिए वहाँ नंबर कटेंगे। और मान लीजिए कोई ज्योग्राफिकल टॉपिक है और उसमें आपको कोई लोकेशन दिखानी है जो कि आप मैप के जरिए या किसी फिगर के जरिए ही बेहतर तरीके से दिखा सकते हैं, तो वहाँ पर आप बेशक बनाइए, उससे नंबर बढ़ जाएंगे घटने की बजाय। तो जैसी ज़रूरत होगी वैसे ही अपने स्वविवेक से आपको काम लेना है। यहाँ पर जो एग्रीकल्चरल सेक्टर है इसमें बहुत ज़्यादा चित्र की तो आवश्यकता है नहीं। हाँ ये है कि फ्लो चार्ट आप बना सकते हैं, जैसे कि बहुत सारी, बहुत सारी इसमें डाइवर्सिटी है या बहुत सारे टॉपिक हैं तो उनको अलग-अलग करके आप दिखा सकते हैं। ग्रीन रिवॉल्यूशन की जो उपलब्धियां हैं उनको आप पॉइंट्स में दर्शा सकते हैं, जैसे यहाँ पैराग्राफ में दिया हुआ है तो उसकी जगह पे आप पॉइंट्स बनाकर इसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। इसमें ये कहा गया है कि contributed to the Indian economy by providing food self sufficiency, मतलब खाद्य आत्मनिर्भरता, अपने मामले में हम आत्मनिर्भर बन जाएं, जैसे कि अभी आत्मनिर्भर भारत अभियान चल रहा है, तो ठीक वैसे ही ग्रीन रिवॉल्यूशन का यही उद्देश्य था कि जो खाद्य उत्पादन हम कर रहे हैं यानी प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो ये ग्रेन प्रोडक्शन इतना ज़्यादा हो, इतनी भरपूर मात्रा में हो कि हम अपने भी खाएं, अपना पेट भर सकें, कुछ मात्रा में भंडार करके रख सकें और उसके बाद एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाला जो काम है उसको भी देख लें। इस प्रकार का प्रोडक्शन होना चाहिए, यही इसका टारगेट था। और इसमें जो रूरल वेलफेयर का मुद्दा था वो भी इन्वॉल्व था, जुड़ा हुआ था। इसके बाद इसमें यह भी है कि moreover since independence India has observe a considerable increase in the production of oil seeds. किस चीज़ के प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हुई, किस में कमी आई है, ये सब भी आप इसमें डाटा डाल सकते हैं। फैक्चुअल डाटा, कोई इकोनॉमिक सर्वे का आप प्रामाणिक डाटा खोज लिए हो, या जो इंडिया के तरह तरह के मतलब भारतीय सरकार के डॉक्यूमेंट्स पब्लिश होते रहते हैं उनसे भी आप डाटा निकाल सकते हैं, तो इनमें आप डाल दीजिए। इसके अलावा जो विजन 75 वाला डॉक्यूमेंट नीति आयोग का है उसमें भी आपको इस तरह के जो टॉपिक हैं वो बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे। अगर आप मेंस एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं तो जो जी एस टू का पेपर होता है उसके लिए वो विजन 75 वाला जो डॉक्यूमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है, उससे बहुत कुछ आपको लिखने के लिए मिलेगा। छोटा सा उसका समरी आप देख लीजिए, मिल जाएगा। फिलहाल आगे चलते हैं। यहाँ ऑयल सीड्स के बारे में देख लीजिए तो ऑयल सीड प्रोडक्शन जो है इसमें कॉन्सिडरेबल इंक्रीज देखने के लिए मिला थ्रू द येलो रिवॉल्यूशन, मतलब जो येलो रिवॉल्यूशन यानी पीली क्रांति हुई थी उसके जरिए। इसके अलावा milk through the white revolution, तो ग्रीन रिवॉल्यूशन से हमें अनाज का प्रोडक्शन अच्छा खासा मिला। इसके अलावा ऑयल सीड्स जो है उनके प्रोडक्शन के लिए येलो रिवॉल्यूशन चलाई गई तो उससे काफ़ी फायदा हुआ। रिवॉल्यूशन का मतलब क्या होता है? क्रांति, यानी जो चीज़ पहले चल रही है वो और तेज़ी से होने लगे और उसमें सुधारवादी गतिविधियां दिखाई देने लगे, तो इस प्रकार की स्थिति को रिवॉल्यूशन कहा जाता है। तो जैसे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है तो उसमें क्या करते हैं, उद्योग धंधों को और ज़्यादा इंप्रूव करने का, इन्हेंस करने का काम करते हैं। वैसे ही यहाँ पर प्रोडक्शन बढ़ाने पर जोर दिया गया। इसके बाद मिल्क वाले में वाइट रिवॉल्यूशन को आप जोड़कर देखते हैं। इसके अलावा फिश, फिश प्रोडक्शन की अगर बात की जाए तो ब्लू रिवॉल्यूशन है। तो यहाँ अगर, अगर आप चाहें तो जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है उसी के बारे में लिख सकते हैं। इतनी सारी जो अनदर इसमें रिवॉल्यूशन गिना दी गई हैं, क्रांतियाँ गिना दी गई हैं, इससे कुछ खास फायदा होने वाला है नहीं। हालांकि ये जितने भी और सेक्टर हैं, जैसे कि मिल्क वाला मिल्क प्रोडक्शन का है या फिशरीज है इस, या ऑयल सीड का है, फ्रूट का है, ये सब भी किसानों से ही जुड़ा हुआ है। ये किसानों का साइड बिजनेस हो सकता है। मतलब मेन वो अपने खेत में जो मुख्य अनाज है उनको बोकर खेती करें और उसके अलावा साइड में जो खाली समय बचता है उसमें पशुपालन कर लें, अपने कैटल्स को रख लें, उसके अलावा गार्डनिंग कर लें, बागवानी कर लें, या और भी तरह के उत्पादन हो सकते हैं, दुग्ध उत्पादन होगा उससे जो पशु पालेंगे तो। तो ये सब किसानों की आय को बढ़ाने का जरिया है। इसके बाद इसमें ये भी कहा गया कि the role of national agricultural research system, जिसे कि एन ए आर एस कहा जाता है, was imperative in the context of all these movements and successful upheavals. तो ये इसका इंपॉर्टेंस है, इसका रोल है, इसे आप लिख सकते हैं। इसके बाद पैराग्राफ चेंज करके इसमें कुछ डाटा डाल दिया गया है। तो agriculture and allied sector such as a forestry and fisheries account of 19% of India's gross domestic product, यानी जो जीडीपी होता है उसका ये टोटल 19% है, लेकिन यहाँ मिलाकर सिर्फ एग्रीकल्चर अकेला नहीं, उसके साथ जो फॉरेस्ट्री और फिशरीज का सेक्टर है उसको भी अगर इंक्लूड कर दिया जाए तो टोटल इसकी भागीदारी कितनी है, 19% की है। इसके बाद आप ये इसमें लिख सकते हैं कि डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब वही gross domestic product and employs about 60% of the country's entire workforce, मतलब 60% कम नहीं होता है, ये फर्स्ट क्लास का डिवीजन है। तो इतनी ज़्यादा मात्रा में ये क्या करता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, इसके अंदर इतने सारे रोजगार के अवसर होते हैं। It also account for 10.95, यहाँ नीचे आप डाटा देख रहे हैं, 10.95 ऑफ द इंडियाज एक्सपोर्ट, इतना इसकी भागीदारी है एक्सपोर्ट में। तो यहाँ जो लेटेस्ट डाटा होगा उसको आप यूज़ करिएगा, ये पुराना अगर हो जाए, मतलब समय बीतने के साथ पुराना हो जाए, तो आप नया वाला खोज लीजिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको अगर आप हाईलाइट करना चाहते हैं तो नीचे ऐसे अंडरलाइन कर सकते हैं, ये तरीका होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट पैराग्राफ है इसमें कहा गया कि the agriculture sector is important for industrial development as it supply raw material to industries. देखिए इंडस्ट्रीज जो है उनके अंदर भी रॉ मटेरियल की आवश्यकता होती है। जैसे इंग्लैंड में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुई तो वहाँ इंग्लैंड के जितने भी रहने वाले बाशिंदे थे वो वहाँ से भागने लगे, बाहर निकलने लगे और कॉलोनीज डेवलप करने लगे ताकि वहाँ से रॉ मटेरियल मिल सके, क्योंकि वो कच्चा माल अगर इन्हें नहीं मिलेगा तो प्रोडक्शन होगा कहाँ से।
मतलब ये आसमान से तो बरसेगा नहीं। तो ऐसी स्थिति में एग्रीकल्चरल सेक्टर जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए, जिसके लिए आजकल लोग दीवाने हुए जा रहे हैं, मतलब एकदम से इसके पीछे लट्टू हुए हैं। तो इसमें भी इंडस्ट्रीज को कच्चा माल यहीं से मिलता है। Some depend on agriculture directly, मतलब इसमें से कुछ जो है वो सीधे सीधे एग्रीकल्चर पर डिपेंड है और कुछ जो है वो हाथ घुमा कर यानी पीछे से डिपेंड है, लेकिन आधारित सभी हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, some depend on agriculture directly like textile industry, मतलब जो कपड़ा उद्योग है, शुगर, शुगर मिल्स जो होती हैं, मतलब चीनी मिलें। इसके अलावा while others indirectly like breweries, मतलब इसमें ये बताया गया है कि जो इंडस्ट्रियल सेक्टर होता है उसमें कुछ जो है वो डायरेक्टली डिपेंड करते हैं, जैसे कि यहाँ टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, शुगर वाली मिल्स जो होती हैं या अन्य जो मिल्स होती हैं उनमें भी, और कुछ जो होते हैं वो इनडायरेक्टली इस पर डिपेंड करते हैं, लेकिन डिपेंडेंसी होती है और ये जो डिपेंडेंसी है ये लंबे समय से चली आ रही है और हमेशा रहेगी। इसके बाद आप ये भी लिख सकते हैं कि growth in agricultural production help develop various type of industries and diversification of employment. So a shortfall in the agricultural output has a adverse effect on the industrial production, affecting prices and, uh, costing on in, uh, imbalance in the economy. मतलब इसमें ये बताने का प्रयास किया गया है कि ये जो कृषि का पेशा है या कृषि का क्षेत्र है, अगर इसके अंदर कोई गलत प्रभाव पड़ता है, मतलब ये घाटे में जाता है, इसमें डिक्लाइनेशन होता है, तो इसका सीधा-सीधा प्रभाव देश के डेवलपमेंट पे पड़ेगा और इंडस्ट्रीज जो है वो एकदम से ठप पड़ जाएंगी, क्योंकि उसमें कच्चा माल नहीं मिल पाएगा, उसे सहारा नहीं मिल पाएगा। ये सब चीज़ें हैं और इसमें एम्प्लॉयमेंट की भी डाइवर्सिफिकेशन है, इसको भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ हेडिंग डालकर बताया गया है कि but, uh, is not agriculture sector importance declining, मतलब इसमें प्रश्न पूछा गया है कि जो एग्रीकल्चरल सेक्टर है या एग्रीकल्चर का सेक्टर है उसकी इंपॉर्टेंस तेज़ी से घट नहीं रही है, क्या ऐसा है या नहीं है। तो इस तरह का जब क्वेश्चन पूछा जाता है या इस तरह का प्रश्न बनाकर आप टॉपिक चूज करते हैं तो उसमें आपको सकारात्मक रहना है। आपको ये कहना पड़ेगा कि नहीं, घट नहीं रही है, लग ऐसा रहा है कि घट रही है, डिक्लाइन कर रही है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, इसमें सुधार सुधार की गुंजाइश है और अगर वो हम रिफॉर्म करते हैं तो काम ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि the Indian economy has transform in the past two decades, the share of agriculture within GDP has decline over the years. मतलब जो जीडीपी में हमारा शेयर था, एग्रीकल्चर का शेयर था, वो तेज़ी से डिक्लाइन कर रहा है। मतलब पिछले दो डिकेड्स जो है उसमें ये परिस्थितियों में परिवर्तन आया है, दो दशकों में। डिकेड्स का मतलब क्या होता है, ये टेन ईयर्स का टाइम पीरियड होता है। तो Indian Economy जो है उसमें ट्रांसफॉर्मेशन बहुत तेज़ी से हो रहा है और ये जो लेटेस्ट अभी बीजेपी की गवर्नमेंट आई है, केंद्र सरकार, तो इसमें भारतीय Economy में और तेज़ी से ट्रांसफॉर्मेशन देखा गया है। मतलब परिवर्तन देश में बहुत आमूल चूल हो रहे हैं। अब ये सकारात्मक है या नकारात्मक, ये बहस का विषय है, उसको एक तरफ रखते हैं। लेकिन ये जो चेंजेस आ रहे हैं ये दो डिकेड से हैं, मतलब बीस साल से लगभग हैं, और मतलब पीछे की जो गवर्नमेंट थी वो भी इसमें इन्वॉल्व थी। तो ये एग्रीकल्चरल सेक्टर के लिए काफ़ी बेनिफिशियल नहीं रहे। इसमें एग्रीकल्चरल सेक्टर जो है वो घाटे में जाता हुआ दिखाई दिया है और इसका साफ-साफ हमें नतीजा दिखाई देता है जीडीपी में इसके रोल से। जीडीपी में इसका जो रोल था या इसका पार्टिसिपेशन था वो तेज़ी से इन सालों में डिक्लाइन होता हुआ दिखाई दे रहा है।
इसके बाद देख लीजिए, in the meantime the share of mining, manufacturing, electricity and construction sector has increase from, अब यहाँ पर देखिए ये जो मीन टाइम था इसमें क्या होता है, share of mining, manufacturing, electricity, ये जो चीज़ें हैं, मतलब माइनिंग वाला सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, इलेक्ट्रिसिटी है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर है, इसमें तेज़ी से हमें इंक्रीज देखने के लिए मिलता है। मतलब आप आगे की ओर जा रहे हैं तो आपको तरक्की करनी चाहिए, लेकिन यहाँ क्या है, पैर पीछे पड़ते जा रहे हैं एग्रीकल्चरल सेक्टर में, और अन्य जो सेक्टर है वो तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। मतलब आप देखेंगे कि 21.6% इन 1970 टू 1971, और उसके बाद ये 27% हो गया, 21.6 से ये बढ़कर 27% हो गया 2004 से लेकर 2005 वाला जो मतलब सत्र था उसके अंदर। और इस प्रकार से आप ये भी लिख सकते हैं कि the service sector has increase from 32% to 52.4%, ये एक बड़ा इजाफा देखने के लिए मिला है एट द सेम पीरियड। मतलब यही जो 20 साल का फ़र्क था या 10 साल का फ़र्क था, उसमें हम देखते हैं कि अन्य सेक्टर जो है वो बहुत तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। उसका आपको प्रूफ देना है, जैसे आप कोई भी बात कहते हैं, निबंध में कोई भी बात अपनी लिख रहे हैं तो उसको सिद्ध करना आवश्यक होता है, तो सिद्ध आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए कोई गवर्नमेंट का जो डाटा है या इकोनॉमिक सर्वे जो पीछे वाले हैं उनको आप बेस बना सकते हैं। इसके बाद कुछ चीज़ें आप और डाल सकते हैं। Some of the main recent government initiative in the sector, मतलब यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा जो इनिशिएटिव्स चलाए जा रहे हैं इस सेक्टर के लिए वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ animal husbandry infrastructure development fund जो है वो सरकार के द्वारा मई 2020 में अनाउंस किया गया है। तो इस प्रकार का लेटेस्ट जो फैक्चुअल डाटा है उसको आप डाल सकते हैं। ये एसे का वीडियो आप जब भी देख रहे हो उस समय के जो लेटेस्ट इनिशिएटिव है उन्हें अगर आप डालेंगे या पीछे का जो प्रीवियस इनिशिएटिव है और तत्काल में उसका बेनिफिट दिखाई दे रहा है, मतलब तत्काल में उससे अच्छी खासी ग्रोथ देखने के लिए मिली है, तो उसको भी आप डाल सकते हैं। इसे आप करंट अफेयर से अपडेट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर ये लेटेस्ट ही है। तो मई 2020 का जो समय था उसमें गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, एक लॉन्च किया, मतलब अनाउंस करने के बाद animal husbandry infrastructure development fund, और इसकी जो लागत है वो कितनी है, ये 15,000 करोड़, यानी अगर यूएस डॉलर में इसे देखा जाए तो ये 2.13 बिलियन की है। इसी क्रम में इन सितंबर 2019 थोड़ा सा पीछे चलते हैं, prime minister Narendra Modi launch the national programme for the control of animal disease, इसे कहा गया NADCP। ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया और इसमें ये कहा गया कि which is expected to eradicate foot and mouth disease, जो फुट एंड माउथ डिजीज खुरपका और मुंहपका रोग होता है उससे निपटने के लिए जो लाइव स्टॉक है यानी मवेशी है या जो पशुधन है उसके अंदर इस प्रकार की बीमारियां होती हैं, तो उससे निपटने के लिए ये प्रोग्राम चलाया गया। उसके बाद ये भी कहा गया कि इन मई 2020 13,343 करोड़, यानी अगर इसे यूएस डॉलर में कन्वर्ट करें, अब देखिए इतना ज़्यादा आपको फॉर्मेलिटी करने की आवश्यकता नहीं है, यूएस डॉलर में अगर आप नहीं भी लिखते हैं, इंडियन रूपी में भी लिखते हैं तो कोई समस्या नहीं।
फिलहाल यहाँ पे 1.89 बिलियन डॉलर है, ये यूएस डॉलर है, was allocated to the scheme, मतलब इस स्कीम में कितना इन्वेस्ट किया गया सरकार की ओर से, इसे हम लोग देख रहे हैं। लेटेस्ट जो बजट पास हुआ है उसका भी आप डाटा ले सकते हैं कि मतलब उसमें एग्रीकल्चरल सेक्टर को कितना दिया गया है, कितना उसमें खर्च करने का प्लान बनाया गया है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि in May 2019 NABARD announce an investment, NABARD जो है उसके द्वारा एक इन्वेस्टमेंट अनाउंस किया जाता है of a venture capital fund of rate 700 crore, यानी यूएस डॉलर में 100 million for capital investment in agriculture and rural focused startups. मतलब यहाँ पे एग्रीकल्चरल और रूरल जो फोकस स्टार्टअप्स हैं, ऐसे स्टार्टअप्स को यहाँ बढ़ाने के लिए नाबार्ड के द्वारा ये फंड घोषित किया गया, जिसे कि आप वेंचर कैपिटल फंड के तौर पे देख रहे हैं। इसकी जो लागत है उसको भी आप लिख दीजिएगा। ये सब डाटा है। अब आप चाहें तो इसे नंबरिंग करके भी दर्शा सकते हैं, नंबर वन, नंबर टू, या पॉइंट बनाकर दर्शा सकते हैं, या फ्लो चार्ट में इसे संक्षेप में लिख सकते हैं। कुछ तरीके आपके अट्रैक्टिव होने चाहिए। इसके बाद आगे चलते हैं और नहीं कुछ कर रहे हैं, इसमें पॉइंट भी नहीं बना रहे हैं, फ्लो चार्ट भी नहीं बना रहे हैं, तो थोड़ा सा इसको रेखांकित कर दीजिएगा। ये जितने भी डाटा है इसको अंडरलाइन कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद यहाँ देखिए यूनियन बजट के बारे में कहा गया है, अभी लेटेस्ट वाला आया नहीं है, तो 2019-20 वाला जो यूनियन बजट है उसके बारे में अगर देखा जाए तो वहाँ पे प्रधानमंत्री सम्मान निधि, मतलब किसान सम्मान निधि जो है उसको इंट्रोड्यूस किया गया, where the minimum fix pension of rate three hundred, माफ कीजिएगा थ्री थाउजेंड। देखिए ये किसान सम्मान निधि नहीं, ये प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना, तो इसमें आप देखेंगे कि जो फिक्स पेंशन है वो थ्री हंड्रेड, थ्री थाउजेंड वाली जो है उसको फिक्स किया गया, was to be provided to eligible small holders and march. और इसके लिए जो एज लिमिट है वो कितनी है, upon reaching the age of 60। इसके बाद आप नीचे इसमें और चीज़ें डाल सकते हैं। The government of India introduce a transportation and marketing assistance, जिसे कि टीएमए स्कीम कहा गया, to provide financial assistance for the transportation and marketing of agricultural products to boost agricultural export. यहाँ पे एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए, उसको बूस्ट करने के लिए ये योजना लॉन्च की गई। इसके अलावा एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट पॉलिसी जो है 2018 की was approved by Government of India in December 2018. The new policy aimed to increase India's agricultural export to six, uh, sixty billion dollar by 2022. मतलब 2022 तक इसको इतना बढ़ाकर करने का लक्ष्य रखा गया है। And 100 billion dollar in next year with the stable trade policy regime. मतलब ये टारगेट है, तो टारगेट गवर्नमेंट ने कितने अचीव किए और कितना बाकी है ये आप लिख सकते हैं। इसके साथ साथ आप पैराग्राफ चेंज करके और भी डाटा इसमें डाल सकते हैं, जितना आप डाल सकें। फैक्चुअल डाटा अगर आप डालते हैं तो छोटे जो कम सी शब्द सीमा के ऐसे होते हैं वर्ड लिमिट वाले, उसमें आपको काफ़ी सहायता रहेगी। इसके बाद आप ये लिख सकते हैं कि India is expected to achieve the ambitious goal of doubling agricultural income by 2022, यानी 2022 तक किसानों की आय को जो दोगुना करने वाला टारगेट है उसको अचीव करने के लिए भारत लगातार प्रयास कर रहा है। ये महत्वाकांक्षी गोल है, मतलब एम्बिशियस है, इसमें बहुत सारी महत्वाकांक्षाएं हैं, तो अगर ये पूरा होता है तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद देख लीजिए the agricultural sector in India is expected to generate better momentum in the coming years due to increase investment in agricultural infrastructure such as irrigation, storage and storage facilities in the cold.
ये सब सुविधाएं हैं, इससे इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगा, ऐसी आशा की जा सकती है। मतलब हम लोग भविष्य के बारे में थोड़ा सा सोच रहे हैं। इसके बाद आप ये लिख सकते हैं कि furthermore the increasing use of genetically modified crop like to improve yield for the Indian farmers. जो जेनेटिकली मॉडिफाइड यानी जीएम क्रॉप्स हैं, उनका भी अगर एक संतुलित मात्रा में और वैधानिक तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो वो भी फ़ायदा दे सकती हैं। मतलब उनके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, फसल ख-, फसल जो है वो ख़राब नहीं होती है, उनके तैयार होने का जो समय सीमा होती है वो भी कम होती है, उन्हें बहुत ज़्यादा पानी या बहुत ज़्यादा जो फर्टिलाइज़र है उसकी आवश्यकता नहीं होती है, उसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स को हम लोग डाल सकते हैं जिसकी वजह से पोषण, जो कुपोषण की समस्या है उससे निपटा जा सकता है। तो इस तरह के बहुत से प्लस पॉइंट इसमें हो सकते हैं। इसका दुरुपयोग भी हो सकता है, तो दुरुपयोग तो हर जगह है। इसके साथ आप ये लिख सकते हैं कि India is expected to be self sufficient in pulses in the coming year due to scientist, यहाँ नीचे आप देख रहे हैं concerted effort to obtain early uh, maturing varieties of pulses and the increase in the minimum support price. मतलब यहाँ पे न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, उसमें इंक्रीजमेंट होगा और उसके साथ साथ जो साइंटिस्ट हैं वो कम समय में तैयार होने वाली जो पल्सेज हैं और बढ़िया प्रोडक्शन देने वाली पल्सेज हैं उनके ऊपर काम कर रहे हैं। तो ये काम तो धान के ऊपर भी हुआ है और हर बीज के ऊपर, हर फसल के ऊपर होता है। तो ये सब रिसर्च का ही नतीजा है, इसीलिए रिसर्च को भी बढ़ावा देना चाहिए। अब आप यहाँ पे कंक्लूजन कर सकते हैं, समापन कर दीजिए। तो समापन में यहाँ पे बहुत सारा डाटा दिया हुआ है, आप ऐसे करिए या अपने शब्दों में करिए वो और बेहतर है। तो ये डाटा आप मत ही लिखिए तो बेहतर रहेगा। इस प्रकार का जो रद्दी डाटा होता है ये बीच में रहे तो अच्छा है। ये अपनी बात को प्रूफ करने के लिए कहा जाता है और कंक्लूजन जो होता है वहाँ पे आपको सिद्ध नहीं करना होता है, वहाँ आपको सजेशन देना होता है, सुझाव देना होता है। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, इसमें कुछ चीज़ें काम की हो सकती हैं। जैसे कि आप देखिए इसमें कहा गया है कि control points, critical control points जिसे कि H A C C P कहा गया है, और इसके अलावा गुड प्रैक्टिसेस फॉर मैन्युफैक्चरिंग यानी G M P and good hygienic practice यानी G H P by the food processing industry will offer several benefits. यहाँ तक जो है डाटा है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का डाटा है, ये फ्यूचर वाली बात कही जा रही है। उसके साथ साथ ये कहा गया है कि India's agricultural export are likely to reach the goal of sixty billion dollar by two thousand twenty two. तो ये कंक्लूजन है तो सही, लेकिन कंक्लूजन जैसा नहीं है। यहाँ पर आपको सजेशन देना था, तो आप सुझाव दे सकते हैं कि रिसर्च वाले सेक्टर में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करके, इसके अलावा किसानों की समस्या को करीबी तरीके से जानकर और देशी मॉडल को बनाकर, मतलब जो इंडियन मॉडल एग्रीकल्चर का होना चाहिए वैसा मॉडल बनाकर और उसमें थोड़ा सा जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उसको इंक्लूड करके हम किसानों की आमदनी और किसानों की स्थिति दोनों को सुधार सकते हैं। इस प्रकार से आप कुछ सकारात्मक यहाँ पे समाधान दे सकते हैं। तो ये आपका पूरा एसे था, इसमें हमने किसानों की समस्याओं को भी देखा और इंडियन एग्रीकल्चर जो है उसका Indian Economy में क्या रोल था इस पर हमने डिस्कस किया। तो इसमें इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।